हे स्टूडेंट्स, अगर आप कॉमर्स स्टूडेंट हो या accountant हो या अकाउंटिंग से रिलेटेड किसी भी फील्ड में हो, किसी भी तरीके से मतलब इससे रिलेटेड हो, तो आप instagram से कैसे 2 लाख रुपीस पर मंथ या उससे ज़्यादा अर्न कर सकते हो, इसकी पूरी स्ट्रेटेजी और पूरी एक माइंडसेट जो आपका होना चाहिए उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मैं इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। मैं कुछ डिस्क्लेमर आपको देना चाहूँगा, ये कोई ना अ, मतलब कोई गेट रिच वाली सिस्टम नहीं है। अक्सर क्या होगा जब instagram से अर्न करने की या किसी भी अर्निंग की मेथड की आप YouTube पे कोई वीडियो देखते हो ना इस तरीके की, या कहीं पे भी आप वीडियो देख रहे होते हो, तो उसमें ना बहुत बड़ी-बड़ी अमाउंट वो ऐसे ही हवा में बता देते हैं। थंबनेल में भी मेंशन कर देंगे, सब जगह मेंशन कर देंगे। I am not sure अभी क्या थंबनेल क्रिएट होगा, बट हो सकता है कि थंबनेल में मेंशन किया हो और 2 लाख तक की मैं आपको बताऊँगा, बट 2 लाख ऐसा नहीं होगा कि आपने आज स्टार्ट किया instagram और ये कल से आपके अकाउंट में 2 लाख रुपए हर महीने आने शुरू हो जाएँगे। थोड़ा टाइम लगेगा, बट हर चीज़ में टाइम लगता है। 2 लाख रुपए अगर मैं कहूँ कि आप जॉब में पर मंथ अर्न करने लगोगे तो शायद अगर आपकी एजुकेशन बहुत हाई-फाई नहीं है तो वो एक लगभग इम्पॉसिबल टाइप में चीज़ हो सकती है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे आपको 2 lakh rupees per month earn करने का एक स्कोप दिख रहा है तो डेफिनेटली आपको उसके ऊपर वर्क करना चाहिए। बट हाँ, स्टार्टिंग में भी आप पच्चीस-तीस हज़ार रुपये कैसे महीने का अर्न करना शुरू कर सकते हो, वो सारी स्ट्रेटेजीज इसमें आपको मैं कवर करने वाला हूँ, ठीक है। जस्ट गिव मी सेकेंड। हाँ, अरे क्या हो गया, हाँ जी, तो यहाँ पे सबसे पहले I am CA Piyush Gupta, तो जो चीज़ें मैं शेयर कर रहा हूँगा आप उसको अच्छे से ट्रस्ट कर सकते हो। सो ऑनलाइन मेरी प्रेजेंस है, सो मुझे ऑनलाइन के बारे में भी पता है। 2 लाख प्लस स्टूडेंट्स को गाइड कर चुका हूँ, जिसमें से बहुत सारे स्टूडेंट आज महीने के लैक्स में अर्न कर रहे हैं। तो ये सारी स्ट्रेटेजीज वर्क करती हैं। सीरियसली देखना नहीं देखना, उसको फॉलो करना नहीं करना, दैट्स कंप्लीटली योर चॉइस, ठीक है। तो चलो, मुझे उम्मीद है कि आप अब तक रुके हो तो डेफिनेटली इस पे वर्क करोगे। आगे स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। आपको पता है कि हमारे 25 Certificate Courses रहते हैं जो बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक है, return filing, registration and all things जो उनके नियर बाय होती है। तो वो कोर्सेज अभी बहुत हैवी डिस्काउंट पे अवेलेबल हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जो फाइनेंशियली, अ, इतने स्ट्रांग नहीं है और फुल फीस प्रोवाइड नहीं कर पाएँगे। तो आप ज्वाइन कर सकते हो जस्ट 400 रुपीज़ पर सब्जेक्ट के अराउंड फीस पे। तो ये 25 कोर्सेज आप ज्वाइन कर सकते हो और इन कोर्सेज को करने के बाद स्टूडेंट्स 50,000 से ज़्यादा अर्न कर रहे हैं। इनफैक्ट कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो 2 लाख 3 लाख रुपए महीना भी अर्न कर रहे हैं। और अगर आपको लगता है कि इतना प्रैक्टिकली कैसे पॉसिबल है, तो ऐप डाउनलोड करिए, कोर्स के अंदर फ्री वीडियोस भी हैं, आप पहले उनको चेक करिए और समझिए कि कैसे अर्निंग का स्कोप इतना ज़्यादा इसमें एग्जिस्ट करता है। और इसके अंदर आपको GST, income tax, Tally, ERP nine, Tally Prime, audit, loan, financial account, इस तरीके के सारे कोर्सेज मिल जाएँगे। तो अगर आप चाहते हो कि एक चार्टर्ड accountant से एक्सपर्टाइज लेवल लेना चाहते हो और सीखना चाहते हो प्रैक्टिकली, तो इस अपॉर्चुनिटी को मिस बिल्कुल भी मत करना।
सबसे पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूँ ना कि आपको क्या लगता है two lakh rupees per month earn करना, यानी कि साल का अगर मैं कहूँ तो 20 से 25 लाख रुपए, 24 लाख बनता है मतलब। तो अगर मैं कहूँ कि 20 लाख रुपए आपको साल का अर्न करना है या 25 लाख या 24 लाख अर्न करना है, तो कितने Followers आपको चाहिए होंगे? एक बार सोच के बताना। कमेंट करोगे तो मुझे अच्छा लगेगा। अ, अभी नहीं पढ़ रहा हूँ बट मैं कमेंट सभी पढ़ता हूँ, बाद में मैं ज़रूर रीड करूँगा उसको। बट कमेंट करो तो ज़्यादा अच्छा है, बट नहीं भी तो आप एक बार माइंड में सोचो। मेरे ख्याल से मैक्सिमम केस में आपको लगा होगा कि सर 1 मिलियन, 2 मिलियन या कम से कम 100 के तो होने चाहिए, इस तरीके की आपके माइंड में कोई एक अमाउंट आई होगी। बट मैं अगर आपको कहूँ कि अगर आप एक अच्छी अमाउंट अर्न करना चाहते हो, जैसे 20 लाख रुपए अर्न करना चाह रहे हो, तो आप वो चीज़ ना सिर्फ बहुत ज़्यादा नहीं तो 5 या 6 हज़ार Followers पे भी कर सकते हो। सिर्फ 5 या 6 हज़ार Followers पे भी। अब अगर आपको ये चीज़ शॉकिंग लगी और आपको लगता है कि 5-6 हज़ार Followers तो आप गेन कर सकते हो, तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें मैं आपको बहुत अच्छे से समझाऊँ। सबसे पहले ना आपको एक चीज़ और भी पता होनी चाहिए इसमें, अ, या उसमें भी इम्पोर्टेंट क्या मैटर करता है कि बहुत सारे आप ना ये देखोगे कि जो एंटरटेनमेंट कंटेंट बनाते हैं, बीबी की वाइन्स हो गई या इस तरीके की जो ऑनलाइन गलत कंटेंट बनाते हैं या जो एंटरटेनमेंट में भी चीप कंटेंट बना रहे हैं, वो सब व्यूज़ बहुत आ रहे हैं, लैक्स ऑफ व्यूज़ है, बट अर्निंग वो कुछ भी नहीं कर रहे होते हैं या बहुत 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 कम कर रहे होते हैं। ये डिपेंड करता है आप कंटेंट कौन कैसा बना रहे हो, वो कैसी ऑडियंस के लिए बना रहे हो, ठीक है। तो व्यूज़, लाइक्स, सब्सक्राइबर्स, इनके ऊपर आपको फोकस नहीं करना है। आपको ये चीज़ समझनी है कि ये जो लोग हैं ना, ये असली लोग हैं, ठीक है। असली लोग हैं मतलब वो आप खुद सोचो, अगर मैं कहता हूँ कि आपके 100 सब्सक्राइबर हैं, 100 सब्सक्राइबर्स हैं, 100 लोग वो लोग हैं जो आपकी वैल्यू करते हैं, आपकी बात उनको अच्छी लगी, वो आपको सुनना चाहते हैं। इसी चीज़ को एक बार ऑफलाइन मोड में सोच के देखो, आप एक स्टेज पे खड़े हो और आपके सामने 100 लोग जो हैं, मतलब पब्लिक जो है, 100 मेंबर्स बैठे हैं। कितना बड़ा एरिया होता है वो। 100 मेंबर्स को कवर करने के लिए एक बहुत बड़ा हॉल होगा और एक बहुत बड़ा सेमिनार हो गया है 100 मेंबर्स अगर किसी सेमिनार में आ रहे हैं। तो आप ऑनलाइन को उससे कम क्यों समझ रहे हैं? उसको एक लाइक या एक सब्सक्राइबर मत समझिए, उसको 100 पीपल समझिए। इस चीज़ को ना अगर आप जो समझ रहे हो पूरा आराम से समझना, मैं बहुत क्लियरली आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन करता चलूंगा कि हाँ एक्चुअल में क्या चीज़ें कैसे वर्क कर रही हैं, ठीक है। ये जो क्लाइंट्स हैं ना, इनको आप लॉयल क्लाइंट्स में कन्वर्ट करो। मतलब दो चीज़ें हो सकती हैं। एक चीज़ तो क्या हो सकती है, आप बस सब्सक्राइबर्स पे फोकस करे जा रहे हो, सब्सक्राइबर्स बढ़ाओ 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 बढ़ाओ, आपके मान के चलो मैं कह रहा हूँ 50,000 सब्सक्राइबर्स भी हो गए।
बट वो सब्सक्राइबर्स ना सिर्फ आपका वीडियो देख लेते हैं, कभी कुछ मिल गया, देख लिया, उनको उनको फ़र्क नहीं पड़ता है आप कंटेंट डालो, नहीं डालो, आपके कंटेंट में क्या क्वालिटी है, आपकी वैल्यू क्या है, उनसे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो पचास हज़ार भी आपके लिए वेस्ट है, क्योंकि एक पर्सन ने लैक्स ऑफ चैनल, लैक नहीं तो मैं कहूँगा आज के टाइम पे हंड्रेड्स ऑफ चैनल्स को फॉलो और सब्सक्राइब किया होता है। लैक्स ऑफ थोड़ा ज़्यादा हो गया, बट वो कंटेंट लैक्स ऑफ चैनल्स का देख रहे होते हैं। चाहे instagram पे देख लो आप, हंड्रेड प्लस प्रोफाइल्स फॉलोइंग वाले में होती ही होती है, तो उनके पास इतने लोग को फॉलो करा है, तो वहाँ पे वो पचास हज़ार की कैटेगरी जो अगर आपके Followers हैं, जरूरी नहीं है कि वो क्वालिटी Followers हो। आपको फोकस किस पे करना है, क्वालिटी Followers पे। इसीलिए कभी भी Followers को ना तो आपको परचेज करना है और ना ही कभी आपको ज़्यादा ऐसा कुछ करना है कि अरे भाई मेरा सब्सक्राइब कर ले, मुझे सब्सक्राइब कर ले, आप अपने सबको ज़बरदस्ती करा रहे हो, उससे मतलब नहीं है। जो आपके रियल ऑडियंस है, जिनसे आपको लगता है कि कल को आपके क्लाइंट बन सकते हैं, मेन पर्पस है आप उनको अपना Followers बनाएं। अच्छा, सबसे पहले यहाँ पे अब सेकंड मतलब बात आती है, वो ये है कि आप अपनी ना एक ऑडियंस को डिफाइन करें कि किस कैटेगरी की है। मतलब अगर आप टैक्सेशन या अकाउंटिंग से रिलेटेड अपलोड कर रहे हैं ना कंटेंट, तो उसी से रिलेटेड अपलोड करो, ऐसा नहीं बीच में आप कुछ भी डाल रहे हो। तो जो ऑडियंस आप क्रिएट, आपने एक बार सोच लिया कि अब मुझे ये काम करना है, तो उसके ऊपर कंटेंट अपना पोस्ट करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ। ये मत देखो कि कितना टाइम हो गया, कितने व्यूज आए हैं। अगर टेन व्यूज भी आए हैं, मतलब दस लोगों ने आपकी वीडियो देखी, दस लोगों ने आपकी बात सुनी। अब इसी को आप हर चीज को ना ऑनलाइन वाले को ऑफलाइन से कंपेयर करो कि दस लोग आपकी बात सुन रहे हैं, तो वो बहुत मैटर करता है। अब एक बात समझो, दस हजार, वो दस लोगों ने अगर आपको अच्छे से आपने दस लोगों को भी कन्वर्ट कर लिया ना, और वो कुछ नहीं महीने का सिर्फ हजार रुपए दे रहे हैं, दस हजार की इनकम महीने की आपकी फिक्स होगी सिर्फ दस लोगों से। बात समझ रहे हो? और अगर आपने देखी है मेरी वीडियोस, अर्निंग वाली वीडियोस देखी हैं कि कैसे बाकी स्टूडेंट्स फिफ्टी थाउजेंड से लेकर तीन चार लाख रुपए महीना तक कमा रहे हैं, तो वो आपको पता चलेगा एक क्लाइंट से आप और कुछ नहीं पाँच दस हज़ार रुपये आराम से अर्न कर सकते हो। अगर मैं कह रहा हूँ पाँच हज़ार भी और दस क्लाइंट है तो पचास हज़ार रुपये महीना की इनकम आपकी फिक्स होगी सिर्फ दस क्लाइंट से। तो दस Followers, दस व्यूअर्स, दस जो आपके इंटरेक्ट करने वाले, लाइक करने वाले लोग हैं, अगर आप उनको क्वालिटी कंटेंट दे रहे हो और उनके साथ प्रॉपरली इंटरेक्ट कर रहे हो, उनकी वैल्यू एडिशन कर रहे हो और वो आपसे इंप्रेस हो जाते हैं, तो आप उसी से चालीस पचास हज़ार रुपये महीना कमा सकते हो। पहले अपनी कैटेगरी डिफाइन करनी है और उसी से रिलेटेड आपको कंटेंट पोस्ट करना है। आप एक चीज़ देखोगे, आप Instagram अकाउंट ओपन करना, CA Piyush Gupta करके सर्च करिएगा आप, C A underscore Piyush Gupta के नाम से एक प्रोफाइल आएगी, ठीक है। उस पर आप देखेंगे जिस टाइम मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लगभग सिक्स थाउजेंड के ऑल अराउंड सब्सक्राइबर्स हैं। पहले थोड़े ज़्यादा हो गए थे, उसमें से कुछ को मैंने रिमूव किया है, तो अभी ऐसे ही होगा फिफ्टी एट हंड्रेड या सिक्स थाउजेंड के अराउंड होंगे। सिर्फ इतने Followers हैं, तो मुझे उससे फ़र्क भी नहीं पड़ता है। मैं कभी भी इस चीज़ पे वर्क नहीं करता हूँ कि ज़्यादा व्यूज़ आए, ज़्यादा व्यूज़ आए। अदरवाइज मैं व्यूज़ वाला कंटेंट प्रिपेयर करता ना, वहाँ पे कुछ तड़कता फड़कता जैसे बहुत सारे <laughs> यूट्यूबर्स होते हैं, instagram होते हैं, इवन मैं टैक्सेशन वाली फील्ड में बात करता हूँ, वो कुछ भी डाल रहे होते हैं। आईटीआर की डेट एक्सटेंड हो गई, आईटीआर की डेट एक्सटेंड हो गई, वो जब हुई है नहीं हुई है उस पर वीडियो बनाए जा रहे हैं, कुछ भी मतलब तड़कता फड़कता कंटेंट डाल रहे हैं, अंदर वो फिर बाद में पता चलता है कि कुछ भी नहीं है। व्यूज़ आते हैं, सब कुछ आता है, लाइक भी आ जाते हैं, Followers भी आ जाते हैं वो, लेकिन कस्टमर में कन्वर्ट नहीं होंगे, वो आपकी रिस्पेक्ट कभी नहीं करेंगे। आज instagram पे अगर वो 5000 स्टूडेंट्स हैं ना, तो वो 5000 स्टूडेंट ऐसे हैं जो बहुत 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 ज़्यादा मतलब मैं कहूँगा कि वो 5000 स्टूडेंट्स रिस्पेक्ट करते हैं मेरी, ठीक है। तो वो सिर्फ Followers नहीं है, क्योंकि आपने देखा होगा instagram को मैं नॉर्मली अगर आप मुझे फॉलो करते हैं, मैं ज़्यादा प्रमोट भी नहीं करता हूँ अपने कहीं पे social media हैंडल्स पे, व्हाट्सएप वगैरह पे, कभी बहुत रेयर कभी कहता हूँ। तो वो स्टूडेंट वो है जिन्होंने सर्च करके अपने आप से फॉलो किया है, तो 5000 स्टूडेंट ऐसे हैं, ठीक है। और उसमें भी मेरी प्रोफाइल चेंज होती रहती है, तो वो पुराने Followers बेचारे चले जाते हैं। अब यहाँ पे आपका जो कंटेंट होना चाहिए ना, वो रेलेवेंट होना चाहिए, वैल्यूएबल होना चाहिए। अगर हल्का कंटेंट डाला तो उससे आपको बेनिफिट नहीं है। स्पेशलाइजेशन होनी चाहिए, जो भी कंटेंट आप पोस्ट कर रहे हो उसमें आप कंटेंट को स्पेशलाइज तरीके से, अब स्पेशलाइजेशन में इसका मतलब ये नहीं है कि पहले से ही आप पहले दिन से एक्सपर्ट होंगे तो उसके बाद ही पोस्ट करोगे, नहीं। आप चाहे ईजी कंटेंट डालो उसको, लेकिन एक बार वेरीफाई कर लो कि वो इन्फॉर्मेशन सही है। ऐसा नहीं कि कहीं से किसी की देखी वीडियो और आपने उसी की कॉपी करके अपलोड कर दिया, क्योंकि वेरीफाई करना जरूरी है। ऐसा ना हो एक ने मिस्टेक करी तो आप भी उसके ऊपर सेम कॉपी मिस्टेक आप करते हैं। वैल्यूएबल कंटेंट अपडेट प्रोवाइड करने के लिए मैं कुछ टिप्स आपको दे रहा हूँ जिससे रिलेटेड आप शेयर कर सकते हो। जैसे gst से रिलेटेड कुछ अपडेट्स आप शेयर कर सकते हो, टैक्स सेविंग से रिलेटेड आप टिप्स शेयर कर सकते हो, फाइनेंशियल प्लानिंग से रिलेटेड आप टिप्स शेयर कर सकते हो, और जो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर हो गए जैसे टैली, एक्सेल्स हो गए, इनसे रिलेटेड ट्यूटोरियल्स आप शेयर कर सकते हो अपने प्रोफाइल पे, ठीक है। तो ये एक तरीके की ऑडियंस के रिलेटेड आपका हेल्पफुल होगा। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है, अगर ये प्रेजेंटेशन की जो स्लाइड है आपको चाहिए होगी कि बाद में देखने के लिए आपके पास रहे, डाउनलोड करना चाहोगे तो डिस्क्रिप्शन में पहले वीडियो देख लो, उसके बाद डिस्क्रिप्शन में मोस्ट प्रोबेबली लिंक अपडेट हो जाएगा, आप वहां से इसको डाउनलोड कर लेना, ठीक है। अब इसके बाद आता है engagement is the key. Engagement मतलब लाइक्स नहीं है, लाइक और कमेंट नहीं है। एंगेजमेंट का मतलब है जो Followers, जो सब्सक्राइबर या जो लोग आपके प्रोफाइल पे आए हैं, आप उनसे क्वेश्चन पूछिए कि आपको कोई डाउट है आप पूछो, उनको आप रिप्लाई करो। स्टार्टिंग में फ्री सर्विस दो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं मानता हूँ कि बाद में आपके पास वर्क होने लग जाएगा, जैसे ही मेरे लिए ज़्यादा पॉसिबल नहीं हो पाता क्योंकि ऑलरेडी इतना ऑक्यूपाइड होता हूँ, तो वन टू वन सारे रिप्लाई social media पे करना पॉसिबल नहीं होता है। बट स्टिल आप देखोगे मैं आज भी बहुत ज़्यादा कोशिश करता हूँ कि मैं सबके रिप्लाई जहाँ तक जो कमेंट्स अच्छे हैं उनको रिप्लाई जरूर करूँ। तो यहाँ पे क्या होगा, आप उनके साथ इंटरेक्ट करो, आप उनसे बातें करो, ठीक है। आप सेल नहीं करना डायरेक्टली, आप डायरेक्टली उनको क्वालिटी दो, उनको एक अच्छी इंफॉर्मेशन दोगे, उनकी हेल्प करोगे तो वो आपकी वैल्यू करने लगेंगे। अब नहीं, दो महीने बाद, पाँच महीने बाद वो आपके क्लाइंट बनेंगे। क्वेश्चंस के जो Followers हैं उनके क्वेश्चंस के आंसर्स करो और उनके बीच में अपना ट्रस्ट बिल्डअप करो। अच्छा, एक चीज़ आती है, मैं बार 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 बात कर रहा हूँ क्लाइंट्स की, तो सर इसका मतलब क्या सिर्फ प्रैक्टिस वालों के लिए हेल्पफुल है क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आप जॉब में भी हो और आप accountant भी हो तो भी आप अपनी ऑनलाइन प्रेजेंस क्रिएट करिए। उससे क्या होगा कि आपकी ऑनलाइन प्रेजेंस है, ठीक है, आपके लेट से थाउजेंड्स Followers हैं। अब वो जो थाउजेंड Followers हैं वो अलग-अलग लोकेशन से हैं, वो अब मान के चलो बिजनेसमैन है, कोई accountant है जो आपका कंटेंट देखता है, आपको पसंद आता है। आपको कल को जॉब की कहीं पे रिक्वायरमेंट होगी, आपने एक पोस्ट किया, अब वो किसी कंपनी में काम कर रहे होंगे या कंपनी के ऑनर होंगे, उनको आज तक पिछले एक साल से वो आपका कंटेंट देखते आ रहे हैं, तो हो सकता है उनके पास रिक्वायरमेंट हो और वो आपको हायर कर लें। और जब एक साल की वैल्यू उनके पास होगी, जो पर्सन सामने से आपको कॉल कर रहा है, तो वहाँ पे आपकी जो सैलरी होगी वो भी बहुत हाई होगी, ठीक है। इसके अलावा जो सर्विसेज हैं उसको आप एज अ पैकेज भी उनको ऑफर कर सकते हो। मतलब वो आप एक बार फिर मैं ये कहूँगा कि CA Piyush Gupta mobile app है, उसमें कोर्सेज में अंदर डेमो वीडियोस होती हैं, तो वहाँ पे देखना कि कैसे आप लैक्स में अर्न कर सकते हो और वो सारी सर्विसेज क्लाइंट को आप दोगे तो डेफिनेटली क्लाइंट्स बनाने की तो सारा काम हो रहा है। Instagram के फीचर्स जो हैं उनको सबको यूज़ करो। अगर मैं टेक्निकल टर्म में बात करता हूँ कि स्टोरीज पे भी आप कंटेंट अपलोड करो। आईजीटीवी जो है वो अब तो खत्म सही हो गया है। रील्स आप डेफिनेटली वर्क करोगे रील्स पे, लॉन्ग फॉर्म कंटेंट भी आप अपलोड कर सकते हो उसमें, लॉन्ग वीडियोस थोड़ी, और शॉर्ट फॉर्म कंटेंट तो आपका चलता ही है। और बीच-बीच में आप चाहो तो लाइव जा सकते हो जब आपको लगता है कि हाँ मेरा ग्रिप बन गई है, किसी छोटे टॉपिक पे जाओ, उसी के ऊपर लाइव करो और उसमें आपको हो कि आज मैं इसी पॉइंट पे डिस्कस करूँगा तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कोलैबोरेशन एंड पार्टनरशिप कर सकते हो, ये बहुत ज़्यादा वैसे हेल्पफुल नहीं रहती जब तक कि सही कोलैबोरेटर आपको मिल ना जाए। तो स्टार्टिंग में आपको इंडिविजुअली वर्क करना पड़ता है, बट हाँ आप देख सकते हो कि जो सिमिलर चैनल्स हैं आप दोनों एक दूसरे के क्रॉस प्रमोट कर सकते हो, कोलैबोरेशन वगैरह से आप हेल्प ले सकते हो, बट छोटे लेवल पे बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता इस चीज़ का। ट्रैकिंग एंड एडेप्टिंग, इसके बाद आप एनालिटिक्स वगैरह instagram के या YouTube के या जहाँ पे भी आप कर रहे हो उसके एनालिटिक्स को देखो कि लोग आपकी वीडियो को कितने देर तक देख रहे हैं, क्या रिटेंशन जा रहा है, उनके कमेंट किस तरीके के जा रहे हैं। तो उन चीज़ों को धीरे-धीरे थोड़ा-थोड़ा आप इम्प्रूव करते जाओ। ट्रेंड्स जो हैं थोड़ा-सा उसके रिलेटेड दो सिर्फ, लेकिन व्यूज़ के चक्कर में आप कोई भी कंटेंट क्रिएट मत करो और रेगुलरली आप उसके ऊपर चेक करते रहो कि सारी चीज़ें सही हैं। अगर अच्छा लगा है तो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर तो कर ही देना, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है इस वीडियो को प्रिपेयर करने में, इन स्लाइड्स को प्रिपेयर करने में, कंटेंट सोचने में और आप तक उसको पहुंचाने में मैं थक गया हूँ बोल के। तो इसके लिए शेयर करना, लाइक कमेंट ना भी करो, आप इसको शेयर जरूर करना ताकि बाकी सब आपका जो फ्रेंड सर्कल है ना, मैक्सिमम लोगों की हम मिलके हेल्प कर पाए। ठीक है, बाय बाय।